हेलो फ्रेंड्स, आज शुरू करते हैं एक्सरसाइज 10.2 से question number four. Prove that the tangents drawn at the ends of a diameter of a circle are parallel. आपको ये प्रूव करना है कि किसी सर्कल के डायमीटर के एंड पॉइंट्स के ऊपर जो टेंजेंट्स बनती है ना, वो आपस में पैरेलल होती हैं। मान लीजिए ये आपकी फिगर है, ये एक सर्कल है, इस सर्कल का सेंटर ये ओ है और ये इसका डायमीटर है। डायमीटर को मैंने मान लिया पी क्यू और पी पॉइंट के ऊपर ये एक टेंजेंट बन रही है, इसका नाम ए बी मान लेते हैं, और क्यू पॉइंट के ऊपर ये एक टेंजेंट बन रही है सी डी। आपको प्रूफ करना है कि ए बी सी डी के पैरेलल है। अब देखिए, पैरेलल प्रूफ करने के लिए आपको पैरेलल लाइंस की प्रॉपर्टी याद होगी। किन्हीं दो लाइनों को पैरेलल प्रूफ करने के लिए आपके पास तीन चीज़ें होती हैं, या तो उसके करस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर हो, या उसके ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बराबर हो, या फिर sum of interior angles on the same side of transversal वो मिलके 180 डिग्री का हो। अब इसके अंदर आप क्या लगाएँगे, इन दोनों लाइंस को पैरेलल प्रूफ करने के लिए ये चुटकियों में क्वेश्चन हो जाएगा। आपको थ्योरम 10.1 पता है। थ्योरम 10.1 कहती है कि रेडियस और जो टेंजेंट होती है उससे जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बनता है वहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बन जाता है। ये थ्योरम 10.1 कहती है आपकी। तो इस हिसाब से यहाँ का एंगल 90 बन गया और यहाँ का ये वाला एंगल 90 बन गया, और 90 को और 90 को जब आप प्लस करेंगे तो ये बन गए 180 डिग्री के। और ये जो दोनों एंगल्स हैं ये आपके एंगल्स हैं angles on the same side of transversal, यानी इंटीरियर एंगल्स। ये दो लाइंस हैं, ये आपकी ट्रांसवर्सल होगी, ये पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टी होती थी ना ये इस तरह से कि ये ट्रांसवर्सल है, एक ही तरफ के दोनों एंगलों का सम अगर 180 डिग्री आ जाता है तो वो दो लाइनें आपकी पैरेलल होती हैं। इतना सिंपल सा क्वेश्चन है ये। चलिए इसे शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जैसा फिगर में बनाया हुआ है इसको थोड़ा सा लिख लेते हैं कि let P Q is diameter of circle और ए बी और सी डी को मैंने टेंजेंट मान लिया। A B is tangent at point P and CD is tangent at point Q. अब करते हैं प्रूफ। टू प्रूफ भी लिख लेते हैं कि प्रूफ क्या करना है इसके अंदर। इसमें प्रूफ करना है आपको कि ए बी जो है ये सी डी के पैरेलल है। अब यहाँ से सॉल्यूशन शुरू करेंगे प्रूफ। देखिए इनका मैं नंबर रख लेता हूँ, कुछ एंगल का नाम रख लेता हूँ, इसका मैं नंबर वन रख लेता हूँ और इसका नंबर टू रख लेता हूँ। अब एंगल वन, एंगल वन हो जाएगा 90 डिग्री का, क्योंकि थ्योरम 10.1 कहती है। इसी तरह से एंगल टू, एंगल टू भी आपका 90 डिग्री का हो जाएगा। रीज़न में आप पूरी थ्योरम लिखेंगे, मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ, लेकिन आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे थ्योरम 10.1 का यूज़ हो रहा है, तो आपको पूरी थ्योरम लिखनी है यहाँ पे ब्रैकेट में रीज़न में। अच्छा, अब ये दोनों के दोनों इनका मैं सम करता हूँ। Angle one plus angle two is equal to ninety plus ninety, तो angle one plus two is equal to one hundred eighty degree. और एंगल वन और एंगल टू ये दोनों के दोनों मेरे इंटीरियर एंगल्स हैं on the same side of transversal. Also and also angle 1 and angle 2 are interior angles on the same side of transversal. Transversal के एक ही तरफ के और अंदर के एंगल्स हैं ये। तो जब इनका सम 180 होता है तो वो दो लाइनें आपस की पैरेलल होती हैं जिनके बीच में ये आते हैं। ये आपने सिक्स सेवन्थ एट्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं आप। Also angle 1 2 are interior angles on the same side of transversal, therefore, uh, therefore AB parallel to CD. Simple हो गया, हेंस प्रूव्ड। इतना सा क्वेश्चन है ये। फिर से रिवाइज करवाऊं, ये डायमीटर है, ये सर्कल है, यहाँ टेंजेंट है, यहाँ टेंजेंट है, बस इतना प्रूफ करना है कि ये दोनों लाइनें पैरेलल है। ये 90 होता है, ये 90 होता है, क्योंकि थ्योरम 10.1 होती है। दोनों को प्लस कर दिया 180 हो गया। पैरेलल लाइन की प्रॉपर्टी हमने सीखी हुई है कि जब एक ही तरफ के अंदर वाले एंगल्स का सम सप्लीमेंट्री होता है यानी कि 180, तो वो दो लाइनें पैरेलल होती हैं। बस उसी का इसके अंदर यूज़ किया है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।